स्टूडेंट, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे मियोटिक डिवीजन, या इसी को एक और नाम भी दिया जाता है meiosis. Meiosis भी इसी को कहते हैं। हिंदी में अगर बात करें तो हिंदी में इसे कहते हैं अर्धसूत्री विभाजन। बड़ा कन्फ्यूजन रहता है बच्चों को इंग्लिश में कि meiosis को अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं या फिर माइटोटिक को अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं। तो कंफ्यूजन की कोई बात नहीं इसमें, मियोटिक या meiosis एक ही बात है, उसे कहते हैं माइटोटिक। माइटोटिक डिवीजन जो है वो होता है समसूत्री विभाजन और ये होता है अर्धसूत्री विभाजन। तो अगर हम बात करें इस विभाजन की, तो यह विभाजन, यह विभाजन ऑर्गेनिज्म की, ऑर्गेनिज्म की जनन कोशिकाएं या जनन कोशिकाओं कह लें, इंग्लिश में बोलते हैं इनको हम जर्मिनल सेल्स। जर्मिनल सेल्स में पाया जाने वाला कह लें या होने वाला, होने वाला एक प्रकार का विभाजन है, विभाजन है। अर्थात जो माइटोटिक डिवीजन था वो सोमेटिक सेल्स में होने वाला विभाजन होता है, जबकि मियोटिक या meiosis जो होता है वो जर्मिनल सेल्स में पाया जाने वाला या होने वाला एक प्रकार का विभाजन है। इसको सर्वप्रथम अगर हम बात करें तो इसको सर्वप्रथम ऑस्कर, ऑस्कर हर्टविग ने सी ऑर्चिन, सी ऑर्चिन के एग्स में देखा था, में देखा था। अगर हम बात करें कि मियोटिक डिवीजन सर्वप्रथम कहाँ देखा गया था, तो ये फर्स्ट टाइम जो देखा था वो ऑस्कर हर्टविग ने सी ऑर्चिन या इसी को समुद्री ऑर्चिन भी बोलते हैं कि अंडों में देखा था। इसके बाद इसे ऑगस्ट वीजमान वीजमान ने 1890 में रिप्रोडक्शन एंड हेरिडिटी या हम कह लें जेनेटिक्स की व्याख्या के लिए समझाया था, की व्याख्या के लिए समझाया था। तो सबसे पहले ऑस्कर हार्टविग ने सी ऑर्चिन में देखा, इसके बाद अगस्त वीजमान ने 1890 में रिप्रोडक्शन एंड हेरिडिटी अर्थात वंशागति के लिए समझाया। अगर आगे हम बात करें तो J B Farmer and J B Murray, इन्होंने 1905 में इस डिवीज़न के लिए डिवीज़न के लिए meiosis शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। Meiosis शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। तो J B Farmer and J B Murray ने 1905 में इस विभाजन के लिए meiosis शब्द का प्रयोग किया। तो इस विभाजन में जनरली होता क्या है, इस विभाजन में जनन कोशिकाएँ, जनन कोशिकाएँ अर्थात जर्मिनल सेल्स, जर्मिनल सेल्स विभाजन द्वारा, विभाजन द्वारा डिवाइड होकर हैप्लॉइड, हैप्लॉइड अगर हम कहें तो एन गैमीट्स बनाती हैं, गैमीट्स बनाती हैं। अर्थात, अर्थात इस विभाजन से, इस विभाजन से क्रोमोसोम्स की जो संख्या होती है, क्रोमोसोम्स की जो संख्या होती है वो अपनी संख्या की आधी रह जाती है, हाफ हो जाती है, आधी रह जाती है। तो कहने का तात्पर्य है, जैसा कि नाम से ही प्रतीत हो रहा है कि अर्धसूत्री, अर्धसूत्री का मतलब होता है अर्ध मीन्स होता है हाफ और सूत्री मीन्स सूत्र। जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो इस विभाजन के पश्चात जो है कैसे रह जाते हैं, आधे रह जाते हैं। और जो बनने वाले गैमेट्स होते हैं वो कैसे होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं। तो वो हैप्लॉइड होते हैं। इसके द्वारा, इसके द्वारा गैमेटोजेनेसिस, गैमेटोजेनेसिस प्रोसेस कंप्लीट होती है, कंप्लीट होती है। अर्थात जो युग्मक जनन क्रिया है, युग्मक जनन, इस क्रिया में इसका कार्य होता है या इस विभाजन का कार्य होता है। बात करें हम गैमेटोजेनेसिस की, तो गैमेटोजेनेसिस हम लोग जानते हैं, ट्वेल्थ में भी है गैमेटोजेनेसिस। गैमेटोजेनेसिस में युग्मक बनते हैं। युग्मक से तात्पर्य है स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस एंड दूसरा जो है वो ऊजेनेसिस, ऊजेनेसिस। ये स्पर्मेटोजेनेसिस मेल में कहाँ होता है, टेस्टिस में होता है, और ऊजेनेसिस फीमेल्स में कहाँ होता है, तो ओवेरी में होता है, ओवेरी में संपन्न होता है। तो ये कुछ बेसिक नॉलेज थी जो meiosis के संबंध में आपको उपलब्ध कराई गई। अब बात करते हैं मुख्य पॉइंट्स की, जो कि meiosis की मुख्य स्टेजेस हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम कुछ देख लेते हैं। तो हम देखते हैं stages of, stages of meiosis, stages of meiosis division.
Meiosis division. तो meiosis डिवीजन की कौन-कौन सी स्टेज हैं उसको हम यहाँ पर समझ सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे हम लोग meiosis, meiosis. Meiosis की अगर हम बात करें तो इसे विभाजन की ये सबसे बड़ी प्रोसेस है जिसमें दो चरण होते हैं। एक तो होता है meiosis फर्स्ट और दूसरा होता है meiosis सेकेंड। Meiosis सेकेंड थोड़ा सा अंतर है इसकी प्रोफेज स्टेज में, बाकी सभी स्टेजेस जो हैं डबल हो जाती हैं। Meiosis प्रो, प्रोफेज फर्स्ट उधर हो जाएगी प्रोफेज सेकेंड, इधर मेटाफेज फर्स्ट उधर हो जाएगी मेटाफेज फर्स्ट। तो अंतर कहाँ पर दिखाई देता है? वो अंतर दिखाई देता है प्रोफेज फर्स्ट स्टेज में। तो हम यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले जो स्टेज होती है वो होती है प्रोफेज फर्स्ट। प्रोफेज फर्स्ट तो यहाँ पर जो है डॉटर सेल्स में अनेक वेरिएशंस उत्पन्न हो जाते हैं, जिसके कारण ये जो अवस्था होती है ये तीन प्रकार के सब सॉरी काफ़ी वेरिएशंस देखने को मिलते हैं। तो प्रोफेज जो होती है ये फाइव सब फेजेस में डिवाइड हो जाती है, जिनको हम अभी यहाँ पर पढ़ेंगे क्रमशः। तो प्रोफेज जो होती है इसकी डिवाइड होती है फाइव पार्ट्स में। सबसे पहले जो पार्ट आता है वो होता है लेप्टोटीन। लेप्टोटीन बात इसकी अभी आगे होगी ज़्यादा डिफाइन तरीके से। तो सेकंड जो आ जाती है वो होती है जाइगोटीन, जाइगोटीन। और थर्ड पे जो आती है वो होती है पैकिट, पैचिटीन अवस्था, पैचिटीन अवस्था। चार नंबर पे आता है डिप्लोटीन, डिप्लोटीन। एंड जो फाइव नंबर पे आता है वो आता है डाइकाइनेसिस, डाइकाइनेसिस। तो ये इसकी प्रोफेज अवस्था है जो पांच सब अवस्थाओं में डिवाइड होती है। इसके बारे में अभी हम आगे चर्चा करेंगे। इससे पहले आपको प्रोफेज, इसके बाद आता है metaphase second, sorry metaphase first. Metaphase first के बाद, मेटाफेज फर्स्ट के बाद तीसरी जो अवस्था आती है वो होती है एनाफेज, फर्स्ट। फोर्थ जो अवस्था आती है वह है टीलोफेज, टीलोफेज फर्स्ट। अर्थात जो माइटोसिस डिवीजन था, meiosis डिवीजन भी बिल्कुल अवस्थाओं में सेम है। डिफरेंसेस यहाँ पर आ जाते हैं कि इसमें meiosis डिवीजन जो है फर्स्ट एंड सेकेंड फेजेस में डिवाइड हो जाता है, और जो प्रोफेज स्टेज है meiosis फर्स्ट की वो पांच सब अवस्थाओं में डिवाइड होती है। डिफरेंसेस यहाँ पर आ जाता है। बात करें तो इसमें अधिक समय लगता है, किसकी अपेक्षा, माइटो माइटोटिक की अपेक्षा जो है ज़्यादा समय लगता है इसमें। तो इस तरह से ये अवस्था जो है ज़्यादा बड़ी हो जाती है। इसके बाद जो अवस्था आती है उसे हम कहते हैं इंटरकाइनेसिस। इंटरकाइनेसिस ये इसे हम कह लें तो अंतरा अवस्था कह सकते हैं या अंतराल अवस्था होती है, जिसमें कुछ नहीं होता है। ये meiosis first and meiosis second के बीच की अवस्था होती है, जिसमें कुछ जो जीवों में थोड़ी बहुत जो डॉटर्स डॉटर सेल्स होती हैं उनमें कुछ थोड़ा सा परिवर्तन होता है। यूँ कह लें कि ये इंटरवल होता है एक तरह का, जैसा कि बीच बीच बीचों बीच में संपन्न होता है, तो इंटरकाइनेसिस कहलाता है। इसके बाद जो अवस्थाएं स्टार्ट होती हैं वो meiosis सेकेंड में स्टार्ट होती हैं। इसमें हम बात करें तो वही अवस्थाएं, सबसे पहले प्रोफेज फर्स्ट, प्रोफेज सेकेंड, वहाँ क्या था, प्रोफेज फर्स्ट था, यहाँ क्या हो जाएगा, प्रोफेज सेकेंड। इसके बाद प्रोफेज में कोई भी सब स्टेज हमको नहीं दिखाई देगी, डायरेक्ट हम कहाँ पर आएंगे, मेटाफेज। वहाँ मेटाफेज फर्स्ट था, यहाँ पर मेटाफेज सेकेंड हो जाएगा, मेटाफेज सेकेंड। एंड थर्ड जो हो जाएगा वो होगा आपका वही एनाफेज, और चार नंबर पर जो आएगा वो होगा टीलोफेज, टीलोफेज सेकेंड। तो ये स्टेजेस ऑफ meiosis डिवीजन की हैं, जिनके विषय में एडिशनल जानकारी हम अलग से ग्रहण करेंगे। इसीलिए यह डिवीजन जो है समसूत्री विभाजन की अपेक्षा जो है ज़्यादा बड़ा होता है, इसमें ज़्यादा समय लगता है। तो आज के लिए बस इतना ही, कल पुनः यहीं से स्टार्ट किया जाएगा वीडियो। तो आज के लिए बस इतना ही।